काई शेयर इंग उन्सेयर वनमों वीडियों के मावदा पी अठी और आज की पीएच्पी वीडियों में हम देखने वाले के पी अठी की इंडर मायजिट करते हैं मल्टिपल रिकॉट्स में पी अच्बी इन्दर तो चाजते हैं computer screen में जानते हैं के अंशर्ट कैसे करते हैं multiple records ही CSS sorry PHP में so let's move to computer screen and let's go coding with loving so guys in today's PHP video I am telling about the mysql में कैसा हम insert करते है multiple records so let's get started without wasting any time insert the multiple records वो भी into mysql में और हम using करेंगे mysql i or pdo my multiple sql statement multiple sql statement must be executed होते हैं with mysql i multi query function के साथ जो मारी following examples है वो add करते हैं तीन नए records वो भी to my gets table पे यह example में देखो यह example है mysql i object oriented की यहां पे आप यह लिख सकते हो यह example को मैंने आपको अमनी previous video में भी run करके दिखा लेकर आपको दिखा देते हैं ताके जनने मेरी previous video ने देखी उनको ज्यादा कोई मसले ने आया हैं वो आराम से समझ लें इस वीडियो में आपको अपनी previous video में बदाया यह error नहीं होते हैं यह error नहीं होते हैं यह आपको श्टोर कर लेता है यहां पर तो इसके लिए नोट डेट जमाला इसक्वल स्टेट्मेंट मस्ट भी सप्रेटेड होता है सेमिकॉलन के साथ किस से समिकॉलन के साथ एक्जैम्पल अगर आपको दूँ इस एक्जैम्पल में हम यह माइसक्वल प्रूश्यल की एक और अगर आपको एरट नहीं चाहिए तो मैं आपको एक बता देता हूं आपने क्या करना है तो आपने यहां पर कॉपी कर लेना है और यहां पर पेस्ट करके लिए प्लीज टैल मी वर्ट इस एरट इन देश कोड गेफ मी इं आउपट विट पोट तो यहां पर यहां पर यहां पर एसे आप करके पेस करके फिरण कर दो अब आपको आप लें डेगा तो आप हम एहरा जाते है पीटियों एक लिटल इस ढीट है मतलब नब आप लिटल इस तरा में जो बहुत है लिटल ऑन बैट जिङक कॉब घर डिग लिख रहा हो गए है इस ढलग किया भाटत बार यह सुछा इब पर दिफाइन किया है मुझे पता है कि कॉमेट च्छे लिखाइन करते हैं यहां पर इस से पहले रिद्धाइन किया वे अपना पीडी काइन एक्वेर नोमी फॉर्टीन लान में पिगन के अमने श्कूंट है अग्सेटेशन घर लेते हैं 21 तक हमने मतलब 16 से लेगे 21 तक हमने अपना जो SQL का हमने यह हमारा SQL का statements है और फिर और फिर हमने आपे 24 25 26 27 28 29 और 30 और 31 तक 32 line तक हमने commit किया अब हमने transaction को तो नहीं बलके हमने आप transaction को 25 और 26 तक किया है और फिर हमने 29 और 30 31 32 में क्या किया है इसमें रोल किया है अपने transaction को जो something failed है और यहां पे भी हमारा failed ही होगी है और यह लेकर यह database में store होगी है तो यह देखा आपने तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको आज की विडिये जरू पसंदाई होगी जिसमें अमने जाने के my mysql में कैसा हम insert करने multiple records को तो अब मीट करता है आपको आज की विडिये जरू पसंदाई होगी कर पसे आज बीच लाइक करें